हलो फ्रेंड्स बल्कम टू माई यूटूब चैनल आज के इस वीडियो में ITBP परिच्छा के लिए GKGS जनल हिंदी के टॉप 50 कोशन्स इस वीडियो में डिसकस करेंगे तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को लाइकों आज के इस वीडियो में ITBP परिच्छा के लिए GKGS जनल हिंदी के प्रीवियस एर के कोशन्स इस वीडियो में डिसकस करेंगे तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को लाइकों से जरूर करें और जो भी हमारे नए ब अगला कोशन्स अगला कोशन्स देखेंगा गाइस 2011 की जनगरना के नुचा तो बिहार आपका सही आंसर हो जाएगा अगला कोशन्स बावर और राजपूतों के बीच चंदेरी कायूद कब लड़ा गया था तो बावर और राजपूतों के बीच चंदेरी कायूद जो है ना पंदरा सो अठाइस इस भी में लड़ा गया था तो पंदरा सो अठाइस आपका सही अंसर हो जाएगा अगला कोशन्स देखेगा दिल्ली सलतनत का संस्थापक निमलिखित में से कौन था तो दिल्ली सलतिनत का संस्थापक कुतबुदीन एवग था तो कुतबुदीन एवग आपका सही अंसर हो जाएगा अगला कोशन से गाइस की होई सिलिस्वर मंदिर किस भारतिय राजमे इस्थित है तो होई सिलिस्टर जो मंदिर है न ये करनाटक राजिमे स्थित है तो करनाटक आपका सही अंसर हो जाएगा बात करेंगे अगले कोशन्स की अगला कोशन्स देखेंगा गाईज कोशन्स देखेंगे भारतिय सोतंतरता पूर्व अबधी के दोरान गरीवी आंकलन का हिस्सा कौन नहीं था तो भारतिय सोतंतरता पूर्व अबधी के दोरान गरीवी आंकलन का हिस्सा वी एंड दांडेकर नहीं था तो V options जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा So guys, अगला questions देखेगा So guys, अगला questions देखेगा Questions देखेगा तो देखे, पश्रिम बंगाल के निम्लिकित में से कौन सा लोक नरत्माइलाओं द्वारा किया जाता है जो अपने बच्चों को इच्छाओं को पूरा करने के लिए देपताओं से आसिरवाद मांगती है तो देखे, पश्रिम बंगाल के जो ब्रिता है ना, ब्रिता ये नरत्माइलाओं के द्वारा किया जाता है और जो अपने बच्चों की इच्छाओं को पूरा करने के लिए देपताओं से आसिरवाद मांगती है तो ब्रिता आपका सही अंसर हो जाएगा अगला कोश्चन से देखेगा, वीडियो को एक बाद सेर कर देजिए, सभी बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा कोश्चन है कि अकाली आंदूलन का नेतत तो किस धर्म के नेताओं ने किया था तो यह आपको ध्यान में रखना है कि अकाली आंदूलन का जो नेतत तो है ना, इस सिख धर्म ने किया था तो सिख धर्म के नेताओं ने किया था तो सिख धर्म आपका सही अंसर हो जाएगा यान कि ऑप्शन नमर टी नेक्स कोशन्स देखागा गाईस नेक्स कोशन्स है आज जमान पर्या वरणिये परिस्तिकी के संपर्ख में आने वाले प्रोटीन में होने वाले भौतिक परिवर्तन को इस नाम से जाना जाता है तो इसे जो है ना विकृत्ती करण यानि की डीनेचुरेशन के नाम से जाना जाता है तो सी ओप्शन जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा अगला कोशन्स खाद सनच्छन के लिए निमलेखित में से किस तकनीक का उप्योग किया जाता है कोशन्स में कि आप पूछा जा रहा है खाद से समंदित खाद सनच्छन से समंदित किस तकनीक का उप्योग किया जाता है तो आपको ध्यान रखना है कि डिब्बावंदी और पार्श्री करण हिमीकरण और विकरण से खाद संदच्छर तकनीक का प्रियोग किया जाता है तो D options जो है आपका विल्कुल सही हो जाएगा यहां पर देखिए खाले स्थान दिया जा रहा है और भारतिय वायू सेना IAF ने सुदैसी रूप से डिजाइन और विक्सित हेलिकॉप्टर का उडान परिच्छर किया था जिसने 11 दिसंबर 2021 को पोखरण से स्टेंड आफ एंटि टैंग मिसाइल को पहली बार लॉंच किया था तो ये जो मिसाइल जो है ना रक्षा अनुसंदान एवं विकास संगठन ने लॉंच किया था तो रक्षा अनुसंदान एवं विकास संगठन आपका सही अनसर हो जाएगा सो गाइस अगला कोशन से देखेगा सेसन को यवाद सेयर कर दीजे सभी बच्चे निम्लिकत में से किसने अपने अनुआईयों के साथ खुदाई खिदमतगार या लाल कुर्ती आंदोलन सुरू किया खान अब्दुलगफार खान ने अपने अनुआईयों के साथ खुदाई खिदमतगार या लाल कुर्ती आंदोलन सुरू किया था तो खान अब्दुल गफार खान आपका सही अंसर हो जाएगा ठीक है शोद में कोशन्स की हम बात करेंगे गायस अगला कोशन्स देखेगा मई 2021 में निमलिकित में से किस बग्यानिक को विसुखाद पुरुसकार 2021 दिया गया था 2021 का जो पुरुसकार है विसुखाद पुरुसकार किस बग्यानिक को 2021 में दिया गया था ये डॉक्टर स्टिला हरक सिंग फिस स्टेट को दिया गया था डॉक्टर स्टिला हरक सिंग फिस सेट आपका सही अंसर हो जाएगा सुगाज अगला कोशन्स है कि आश्र रचना infrastructure के समबंद में निमलेखित में से कौन सा कथन सत्य है तो आफ्रचना infrastructure के समद में आफ्रचना के एक मूर्ती पर समपत्य है तो यह options यो है आपका बिलकुल सही हो जाएगा So guys अगला questions आपके screen पर questions है guys की पूजी बाजार खाले स्थान दिया जा रहा है रिन के उधार देने और उधार लेने से सम्दित है तो कुझी बज़ार जो है ना ये मध्या विदी और दीरगा विदी रिन के उधार देने और उधार लेने से सम्दित है तो D options जो है आपका बिल्कुल सही हो जाए Guys अगला questions देखेगा questions क्या है निम्न में से कौन सी कोशिकाएं ठीक से बिवाजित हो सकती है कौन सी कोशिकाएं ठीक से बिवाजित हो सकती है सुगाई तवचा कोशिकाएं जो है ना ठीक से बिवाजित हो सकती है तो B options जो है आपका विल्कुल सही हो जाएगा Mass questions देखें का guys अगला कोशन से नहीं देखिए खाले स्थान दिया जा रहा है कोशन से कि राग का मुक्त प्रभा है जिससे कोई सब्द कोई निश्चित लाल का उप्योग नहीं किया जाता है तो यहां पर देखिए आलाप जो है ना आलाप आलाप राग का मुक्त प्रभा है जिसमें कोई का सही अंसर हो जाएगा ठीक है अगला कोशन देखेगा लोक संगीत और उसके संबंदित राज के अंदर सासित प्रदेश के सही सयोजन का चैन करें इसमें देखिए जो चक्री है ना चक्री जम्मू और कस्मीर ये जो है आपका उप्शन में ये आपका बिल्कुल सही हो जाएगा इसका सही हो जाएगा ठीक है चक्री डी ऑप्शन सही हो जाएगा नाश कोशन देखेगा गाईस भारतिये समिधान के भाग तीन को किस रूप में जाना जाता है तो भारतिये समिधान के भाग तीन को माधिकार पत्रमैगना काड़ा के नाम से जाना जाता है तो सी options जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा अगला questions देखेगा मद्ध परदेश में साची किस सहली के इस्थापत्य महत्यों के लिए लोग परी है मद्ध परदेश में साची जो है ना ये बहुत इस्थापत्य महत्यों के लिए लोग पर यह है तो बहुत इस्ता पत्या आपका सही अंसर हो जाएगा यानि option number V so guys अगला questions देखेगा questions है कि निम लिखित में कौन सी चोटी great निकोबार द्वीप में इस्तित है कौन सी चोटी जो है ना जो great निकोबार द्वीप में इस्तित है तो mount थुली air आपका सही अंसर हो जाएगा option number A so guys अगला questions देखेगा अगला questions है कि पुरवांचल में पटकाई पाहडियां नागा पाहडियां मड़ीपूर पाहडियां और यह सामिल है तो पुरवांचल में पटकाई पाहडियां नागा पाहडियां और मड़ीपूर पाहडियां जो है ना यह मिज्जो पाहडियां में सामिल है तो मिज्जो पाहडियां आपका सही अंसर हो जाएगा अगला questions देखेगा guys अगला questions है सलतनत काल के दौरान फारसी सब्द वंदगान का सही अर्फ निम लिकेद में से कौन सा था सलतनत काल के दौरान फारसी सब्द वंदगान का सही अर्फ है ना शैने सेवा करने वाले विशेस गुलाम option number V बिल्कुल सही हो जाएगा ठीक है option number V पच्चेसमा questions देखेगा Engineering और Computer विज्यान के छेतर में 2021 का Infosys पुरुसकार किसे मिला था Engineering और Computer विज्यान के छेतर में 2021 का Infosys पुरुसकार जो है न चंदर सेखर नायर को मिला था तो चंदर सेखर नायर आपका सही अंसर हो जाएगा अब यहां से देखेगा आपके हिंदी के सार नेत्र आुइए तो नेत्र आपका सही अंसर हो जाएगा ठीक है। कि he मुँअ कि दूसरा कोशन है निमलिखित में से कि सब्ध के विग्रह में तत्पूरुस समास होगा चैन कीजिए कि विग्रह में tत्पूरुस समास होगा धरणी धर जो है ना धरनी देखिए धरनी जो है आपका अलग हो जाएगा धरनी का धर करताने करम को का यानि यहां हो जाएगा तत पुरू समास धरनी धर बी ऑप्षन फिल्कु शही हो जाएगा ठीक है Nash questions देखेगा Nash questions है guys उद्धी बढ़ाई कौन है जगत पियासो जाए इस पंक्त में उद्धी सब्द है किसका प्रयावची सब्द है तो देखे उद्धी जो है न यह पयोदी का प्रयावची सब्द हो जाएगा तो पयोदी आपका सही अंसर हो जाएगा यानि कि option number V सबी बच्चे session को एक बद सेर कर देंगे जाता से जाता चाउथा questions है निमलेखित में से काउन सा एक वागत पूरवकाले क्रिया से समंद नहीं रखता है काउन सा वागत पूरवकाले क्रिया से समंद नहीं रखता है वहाँ पैदल घर आया वहाँ पैदल घर आया इस वाक में पूरवकाली क्रिया से समंध नहीं रगता है तो option number A सही हो जाए Nash questions है guys की दधियो धन का संदी पिछित क्या होगा दधियो धन का संदी पिछित होगा दधी धन ओधन तो D options विल्कुल सही हो जाएगा छटे questions की हम बात करेंगे गाज छटा questions है निम लिखित विकल्पों में से जिसे वाणी द्वारा कहा ना जा सके वाक्यांस के लिए एक सार्थक सब्द क्या होगा विकल्पों में जिसे वाणी द्वारा कहा ना जा सके वाकेंस के लिए एक सार्थक सब्द होगा अर्नी वर्चनी है अर्नी वर्चनी है तो ए ओप्शन्स विल्कुल सही हो जाएगा अगला कोशन्स है गाईस की सर्प सब्द के लिए कौन सा परियाबाची सब्द परियाबाची अर्थ उप्यूकते रहेगा सर्प सब्द के लिए कौन सा प्रयावाची अर्थ उप्यूक्त रहेगा देखिए व्याल जो है न ये सर्प सब्द के लिए प्रयावाची अर्थ उप्यूक्त रहेगा तो A options विल्कुल साही हो जाएगा अगला कोशन्स देखेगा निम्लिकित में से किस वाक में अर्थ का अर्थ धन है भारत की अर्थ बिवस्था विकाशील है ये अर्थ का अर्थ धन है तो D-Options विल्कुल सही हो जाएगा वाक ध्यान का संधी विक्षेद क्या होगा वाक ध्यान का संधी विक्षेद होगा वाक धन दान आपका सही अंसर हो जाएगा यानि की option नमर T अग्लाकोशणिस है guys दूसरे के का में दखल देना वाक्यांस के लिए सर्टक सब्द इमें से कौन सा है दूसरे के का में दखल देना इसका मुखावरा क्या हो जाएगा यानी हस्तक छेप यह भी वो सकते हैं आप लोग और A option विल्कुल सही हो जाएगा Nash questions देखेगा guys अगला questions क्या है Quotions क्या है guys की सरवोचित सब्द से दिया गया वाके पूर्ण करें आप मेरी राय की खालिस्तान दिया जा रहा है कर ही नहीं सकते क्योंकि मेरी बात 16 आने सच है आप मेरी राय की उपेक्छा कर ही नहीं सकते क्योंकि मेरी बात 16 आने सक्च है D options विल्कुल सही हो जाएगा Nash questions देखेगा guys So guys questions है की सरवनाम का रूपा नाम तरण खालिस्तान दिया जा रहा है की ड्रश्टिसे होता है रख्टिस्तान के लिए उचित विकल्प क्या होगा सरवनाम का रूपा नातरण पुरुस वचन और कारक की ड्रश्टिसे होता है तो पुरुस वचन और कारक आपका सही अंसर हो जाएगा यानि की option number C So guys अगला गोशन से देखेगा निमलिखित में से किस सब्द से पक्च्या अनुस्वार का भाव प्रकट होता है किस सब्द से पक्च्या अनुस्वार का भाव प्रकट होता है तो देखिए अनुकूल में अनुकूल में पक्च्या अनुस्वार का भाव प्रकट होता है V options जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा Nash questions देखेगा guys next questions है दिये गए वाक्यांस के लिए एक शब्द क्या होगा धन से सम्मंधित तो धन से सम्मंधित यानि की आर्थिक वी options विल्कुल सही हो जाएगा तो अगला questions देखेगा अगला questions क्या है गाईस की कुम्ब करण खाले स्थान दिया जा रहा है के लिए प्रिसिद्ध है रिक्ष्टिस स्थान में उप्योग तद्वाव सब्द क्या होगा कुम्ब करण जो है ना ये नीन्द के लिए प्रिसिद्ध है तो वी options विल्कुल सही हो जाएगा अगला questions है guys उगले तो अंधा निगले तो कोड़ी इस काहवत के उचित अर्थ का होगा हर इस्तिती में नुकसान होने की संभावना तो C options जो है आपका विल्कुल सही अंसर हो जाएगा सत्रमा questions देखेगा निमले लिखित अर्थ वाली काहवत की पहचान करे दिखावती ठाट वाट किंतु सार कुछ नहीं यानि कि छपपर पर फूस नहीं डियोणी पर नाच V options विल्कुल सही अंसर हो जाएगा नैश questions देखेगा guys अगला questions क्या है questions है guys की पितांबर में कौंसा समास होगा तो मैंने आप लोगों को कई बार बताया है कि जब किसी वाक्य में किसी प्रसिद व्यक्ति आप भगवान के नाम आ जाए तो वहाँ पर आपका बहुत प्रियस अमास होता है देखिए पितांबर है ना तो पीला अंबर है जिनका यानि कि भगवान बिष्णु, नील कंठ, नीला कंठ है जिनका भगवान सिव लंबोदर, लंबा उदर है जिनका यानि भगवान गनेश तो इस प्रकार से आप लोग पचान सकती है दशानन, दश्यानन है जिसके यानि कि रावन, ये भगवान तो है नहीं ये एक प्रिसिद ब्यक्ति है तो यहां हो जाएगा बहु प्रे समास तो वी आप्शन्स विल्कुल सही अंसर हो जाएगा अगले कोशन्स की बात करेंगे नाश कोशन्स देखेगा कोशन्स के आए निमलेकित विकल्पों को ध्यान पूर्बग पढ़ें और बताएं कि इने में से कौन सा विकल्प दिगु समास का उधारण है दिगु समास यानि की संख्या वाची सब्द संख्या वाची सब्द जिसके पंच बटी पांच आरा इसमें बताहर जानन यानि गणेस सामास पितामबर इसमें भी बहुऄ परी समास हो जाएगा यह आपको ध्यान होजा भी एक राकोशन्स दिखेगा निम लिखित में से किस वाक्य में सर्वनाम का अशुद्ध प्रियोग हुआ है सर्वनाम किस वाक्य में सर्वनाम का अशुद्ध प्रियोग हुआ है वहाँ सब भले लोग हैं इस वाक्य में सर्वनाम का अशुद्ध प्रियोग हुआ है options सही हो जाएगा गद्यांस दिया जा रहा है कि गद्यांस को आपको पढ़ना है पढ़ने के वाद आपको आंसर खुदी ना पानी ना दबा पीले दुरुबल निरास चेहरे ये संकट अनान्यास नहीं आया है संतान को इसरी विदान और बरदान मानने बाला भारतिय समाजी इस रक्त बीजी संस्क्रक्त तेले जिम्मेदार है जाए खिलोने की रोटी पनाने को वस्त ना हो सिच्छा को सुल्क और रहने को छप परना हो लेकिन अंदे भूंके अदे नंगे बच्चों की कतार खड़ी करना हर भारती अपना जन्म सिद्ध अधिकार समस्था है यदि इस जन्म ब्रदी पर नियंतर ना हो सका तो हमारे सारे प्रियोजन और आयोजन व्यर्थ हो जाएंगे धरती पर पर रख संक्या और उत्पादन दर्थ से चोड़ सिपाई का खेल शुरू हो जाता है आंगे आंगे जन्म दर और पीछे-पीछे उत्पादन प्रदी वास्यविक्ता यह है कि उत्पादन प्रदी के सारे लाप को जन्मिंष का वर्यर्थ कर देती इसके परिदाम स्रूप बस्तु म अलब्र हो जाती है मैगाई नतर बढ़ती है जीवन इस तर गड़ता रहता है गरीवी आसिक्षा बेकारी बढ़ती चली जाती है देश वही का वही cute पड़ा जा रहा है इसमें गद्यांस का सीर्षक क्या है देखिए गद्यांस का सीर्षक क्या यह बोला जा रहा है तो देखिए गद्यांस का जो सीर्षक है बढ़ती जनसंख्या एक अभिशाप इस पर यह गद्यांस दिया गया है ठीक है तो डी ऑप्शन विल्कुल सही अंसर हो उत्पादन ब्रद्धी भी ब्यर्थ हो जाती और मैगाई बढ़ जाती है तो B options विल्कुल सही आंसर हो जाएगा अगला question देखेगा रक्त वीजी संस्कृति का अर्थ क्या है रक्त वीजी संस्कृति का अधिक संत्ति उत्पन करने की संस्कृति पी options विल्कुल सही आंसर हो जाएगा नाश questions देखेगा गध्यांस के अनुसार भारत में बढ़ती जन संक्या के लिए जिम्मेदार है संतान को इसुरिये विधान और बरदान मानना बरती जन संक्या का दुस्प्रबाव निम्नमैसे नहीं है रोजगार के साद्रों में ब्रद्धी D option विल्कुल आंसार अच्छा ही हो जाएगा ठीक है